Welcome back your money में आज हमारा फोकस है insurance पर और आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ है Harshvardhan Roongta. लेते हैं अगला सवाल। राजस्थान के बाड़मेर से धूराराम बेनीवाल ने हमें फोन किया है। बेनीवाल जी पूछिए, क्या जानना है आपको?
जी ma'am, good evening.
Good evening sir.
Ma'am मैंने बिरला सन लाइफ का सरल जीवन प्लान लिया था 2 साल पहले। तो उसमें जो investment ऑप्शन है, मैंने जो था उस टाइम मल्टीप्लाई ऑप्शन लिया था, लेकिन अभी मैं देख रहा हूँ कि जो इसका एनहांसर ऑप्शन है investment का, उसकी एनएवी जस्ट डबल है एज पर मल्टीप्लायर से।
ओके,
तो क्या मेरे को एनहांसर ऑप्शन में स्विच ओवर करना चाहिए या फिर मेरे को इसी जो अभी मल्टीप्लायर ऑप्शन है उसमें रेगुलर रहना चाहिए?
all right. इसके अलावा कुछ और भी सवाल है आपके धूराराम जी?
दूसरा मैम ये था कि मैंने एक बिरला सन लाइफ का एक और प्लान ले रखा, सरल सॉरी ड्रीम प्लान, वो 2007 में लिया था मैंने।
जी।
उसका मेरा एनुअल प्रीमियम 30,000 है और अभी मेरे को उसमें 5 साल तक पे करना है प्रीमियम। तो उसमें पहला तो मैं ये पूछना चाह रहा था कि उसमें अगर मैं टॉपअप कराता हूँ तो उसका मेरे को क्या एडवांटेज होगा, और उसके अलावा क्या मैं उसको रेगुलर आगे अगर पे करना चाहूँ उसी insurance में तो कर सकता हूँ क्या?
ओके हर्ष, इनका सवाल इनके तीन चार सवाल एक एक करके लेते हैं। पहली बात ये, मल्टीप्लायर फंड से स्विच करना एनहांसर फंड में, ये ऑप्शन कैसा रहेगा?
वेल, ये इनके एक्चुअली रिस्क एपेटाइट पे डिपेंड करता है। जो मल्टीप्लायर फंड है वो करीबन 80% इक्विटी में इन्वेस्ट करता है, 20% डेट में। और जो एनहांसर फंड है उसमें इक्विटी का कंपोनेंट जो है वो कम है, 35% तक है। तो ये उनके रिस्क एपेटाइट पे ज्यादा डिपेंड करता है। बट अभी जो market की इस तरह है, I think अगर वो स्विच भी करते हैं एनहांसर में उन्हें कोई नुकसान नहीं होगा।
ऑल राइट। दूसरा सवाल था इनका कि टॉपअप करवाना चाहते हैं अपनी पॉलिसी में, तो पहले तो ये बताइए टॉपअप क्यों करवाना चाहिए किसी भी पॉलिसी में, क्या फायदे होते हैं इसके?
Well Swati, top up actually एक फैसिलिटी दी गई थी पॉलिसीज में, जो यूनिट लिंक पॉलिसीज हैं, उसका पर्पस ये है कि आप एक पॉलिसी ले लेते हैं जिसमें फॉर एग्जांपल आप 30,000 रुपया प्रीमियम भर रहे हैं, तो ये आपका प्रीमियम हो गया जो आप अगले 10 साल या 15 साल तक भरने वाले हैं। इसके अलावा इन the next 10 या 15 इयर्स आपकी अगर कोई लमसम पेमेंट आती है, कोई बोनस आ गया या विंडफॉल आ गया, तो आप अगर ये पैसे को भी आप इन्वेस्ट ही करना चाहेंगे तो आप नई पॉलिसी नहीं लेके एग्जिस्टिंग पॉलिसी में ही टॉपअप करवा लीजिए। तो that is the purpose of top up.
Okay
उसके कोई ऐसे स्पेसिफिक एडवांटेजेस बोल के नहीं है कि उसे पॉलिसी के टर्म्स चेंज हो जाती हैं, वैसी बात नहीं है।
ओके,
तो अगर इनके पास निवेश करने के लिए पैसे अलग से हैं और निवेश करना चाहते हैं तो ये कंसिडर कर सकते हैं, सिर्फ वो एक इंडिपेंडेंटली दूसरी श्रेणी के investment से भी कंपेयर कर लें।
ऑल राइट। इनका तीसरा सवाल था इनके एक और पॉलिसी के बारे में, बिरला सन लाइफ का ड्रीम प्लान इन्हांसर।
जानना चाहते थे कि रिटर्न इसका कितना आएगा जब ये मैच्योर करेगी पॉलिसी और वो कैलकुलेट कैसे करते हैं।
ये यूलिप है वापस, और यूलिप में मैच्योरिटी पे आपको फंड वैल्यू ही दिया जाता है। अब इस फंड वैल्यू में बिरला सन लाइफ की जो ड्रीम प्लान है उसमें उन्होंने एक छोटा कंपोनेंट दे रखा है कि जो भी फंड वैल्यू होगा मैच्योरिटी पे हम वो देंगे with a minimum of a guaranteed amount.
Okay
वो पहले ही आप जो फंड सिलेक्ट करते हैं उसके बेसिस पे आपको बता दिया जाता है।
okay,
तो फंड वैल्यू और the minimum guaranteed amount whichever is more is what you will get.
alright. और एक सवाल ये था कि 5 साल तक इनको प्रीमियम देना है, जानना चाहते हैं कि उसके बाद प्रीमियम कंटिन्यू करना चाहिए या फिर नहीं।
I mean जो ये प्रीमियम फ्लेक्सिबिलिटी होता है ये एक्चुअली दिया जाता है कि that is a minimum tenure you should pay. ऐसा कभी नहीं कहते कि that is the only tenure you have to pay.
Right,
तो ये उन पे एंटायरली उन पे डिपेंड करता है। अगर वो खुश हैं अपनी पॉलिसी से तो ये डेफिनेटली कंटिन्यू कर सकते हैं।
ऑल राइट, चलिए लेते हैं अगला सवाल। रितेश कुमार का ईमेल आया है। रितेश 28 साल के हैं और सालाना इनकम इनकी है 5.5 लाख रुपए। म्यूचुअल फंड और शेयर बाजार में इन्होंने 3 लाख रुपए का निवेश किया हुआ है। इसके अलावा इन्होंने ICICI prudential का एलीट प्रोटेक्ट पेंशन प्लान ले रखा है, जिसका सालाना प्रीमियम 20,000 रुपए है। और साथ ही LIC का मनी बैक एंडोमेंट प्लान भी इन्होंने लिया है, जिसका प्रीमियम ये दे रहे हैं करीब 40,000 रुपए। रितेश अपनी ICICI की पॉलिसी का कवर 25 लाख रुपए और बढ़ाना चाहते हैं, तो क्या इन्हें मौजूदा प्लान में ही कवर बढ़वाना चाहिए या फिर 25 लाख की एक नई पॉलिसी ले लें, ये रितेश जानना चाहते हैं। और अगर नई पॉलिसी ले तो कौन सी पॉलिसी बेहतर होगी। साथ ही इनका सवाल एक और ये भी है कि जब इन्होंने पॉलिसी ली थी, पहली पॉलिसी, तब ये स्मोकिंग करते थे, लेकिन अब इन्होंने सिगरेट छोड़ दी है, तो क्या नई पॉलिसी लेते वक्त इन्हें ये डिस्क्लोज करना होगा कि उन्होंने अपनी सिगरेट पीने की जो हैबिट है वो उन्होंने छोड़ दी है। इनका भी सवाल 3-4 है। पहले सवाल से आते हैं, अलग से कोई नई पॉलिसी ले या फिर उसी में अपना जो सम अश्योर्ड है वो बढ़ा ले।
इसे मैं एक्चुअली इनका स्मोकिंग से भी रिलेट करना चाहूंगा इनका ये वाला जवाब। पहली बात, आई प्रोटेक्ट जो है वो ऑनलाइन पॉलिसी है, तो ये कंफर्टेबली ऑनलाइन इशू करवा सकते हैं। इनके लिए वो प्रीमियम कम होगा एज कंपेयर टू जो उन्होंने प्योर प्रोटेक्ट एलीट ले रखी है।
अच्छा,
अब सिर्फ एक चीज है कि जो ऑनलाइन पॉलिसी है वो नॉन टबैको कंज्यूमर्स के लिए है। नॉन स्मोकिंग एक चीज हो गई, आपको टबैको कोई भी फॉर्म में कंज्यूम नहीं करना है।
जितनी भी ऑनलाइन पॉलिसीज है।
Yes, mostly all of them.
Okay.
तो इसमें आपको सिर्फ एक चीज ध्यान रखना है कि अब ये इन्होंने स्मोकिंग कब क्विट किया वो भी जरूरी है। अगर ये बोलें कि मैं एक हफ्ता पहले मैंने स्मोकिंग क्विट किया है तो उसे रियली स्मोकिंग छोड़ता हुआ नहीं कहते हैं। Insurance पार्लांस में ये होता है कि लास्ट 2 इयर्स से अगर आपने स्मोकिंग नहीं किया है तो आप अपने आप को कंसिडर कर सकते हैं कि आपने स्मोकिंग क्विट किया है।
दूसरी बात, अभी जब आप वो प्रपोजल फॉर्म भरें तो उसमें वो करंटली लिख सकते हैं कि मैं करंटली स्मोकिंग नहीं कर रहा हूं। सिर्फ insurance फॉर्म पे एक और कॉलम रहता है, एनी अदर इंफॉर्मेशन, ओके, उसमें वो मेंशन कर दें कि लास्ट उन्होंने कब स्मोक किया था, तो ये उनके लिए बेटर होगा।
अच्छा, ऑलराइट। लेकिन ये insurance कंपनीज चेक नहीं कर पाएंगे। अगर मान लीजिए किसी ने 6 महीने पहले छोड़ी है और अगर वो मेंशन कर दे कि मैंने 1 साल पहले छोड़ी है, तो कैसे insurance कंपनीज कैसे पकड़ पाएंगी इस चीज को?
देखिए, पहली बात, ये आपके इंटरेस्ट में नहीं है कि आप डिस्क्लोज नहीं करें, that is the first thing.
Exactly.
दूसरी चीज, जब आप insurance लेते हैं specifically for non tobacco consumers, अगर वो कैटेगरी की पॉलिसी लेते हैं तो insurance कंपनीज एक निकोटिन टेस्ट करवाती है आपकी, जिसमें वो ब्लड से आपके निकोटिन लेवल्स टेस्ट करके ही आपको पॉलिसी देते हैं।
Okay, alright.
तो ये बेहतर है कि हम ये चीज ना करें और insurance कंपनी को, क्योंकि स्मोकिंग एक बाय इटसेल्फ इतनी कोई dangerous, yes it is not a good thing to do, but आप उसको इतना सीरियसली लेके उसको ना डिस्क्लोज करने वाली गलती ना करें।
Of course. एक चीज और यहाँ क्लियर करना चाहूंगी हर्ष, जितनी भी अभी सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन टर्म पॉलिसीज हैं उनमें कैटेगरीज मेंशन होती है टोबैको और नॉन टोबैको कंज्यूमर्स, और उसमें जो अगर प्रीमियम चेक कीजिए तो डिफरेंस दिखता है प्रीमियम का जरूर, मतलब वो पॉलिसी इश्यू जरूर करती हैं जो टोबैको कंज्यूम करते हैं उनको भी, right?
That's right, that's right. Policy issue होती है, सिर्फ ये है कि आपको एक गुड हेल्थ, आपने एक अच्छी लाइफस्टाइल मेंटेन कर रहे हैं तो उसका डिस्काउंट आपको दिया जाता है, तो वो चीज एक सिर्फ नॉन स्मोकर या नॉन टोबैको कंज्यूमर को ही मिलता है।
ऑलराइट, चलिए अगला सवाल दिल्ली से दुष्यंत ने हमें फोन किया। दुष्यंत जी पूछिए, क्या जानना है आपको?
Hi, good evening all.
Good evening sir.
Actually, I'm planning to buy an insurance policy for my mother, and her age is 58 years.
Okay.
And they are, currently I'm evaluating three options. One is Birla Sun Life Enhancer Plan. They are giving me the insurance till the age of 72 years for 20 lakh rupees at the premium of 40,000 rupees. Another option that I am considering is MetLife Smart Platinum, which is giving me the coverage of 10 lakh rupees at the payment of premium of 40,000 rupees. But the best part is they are covering till the age of 99 years.
Okay.
And third one is if I'll buy a term plan from ICICI Pru Protect, and that will cost me around 14,000 for 14 lakh rupees, 14-15 lakh rupees, and balance surplus, say for example 25-30,000 I can invest on my own.
ji Dushyant ji, एक सवाल आपसे, आपकी माँ आप पे डिपेंडेंट है, right?
Yes.
All right. Dushyant, normally insurance हम उनके लिए लेते हैं जो हमारे ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, ताकि हम ना रहें तो उनको वो पैसा मिल सके।
That's right.
तो यहाँ क्या सलाह देंगे आप दुष्यंत को?
वेल दुष्यंत, मैं आपसे पहले ये कॉन्सेप्ट क्लियर करवा दूं कि insurance पॉलिसी अगर कोई लेता है तो दो कारणों से लेता है। पहला कारण यह है कि आपके अगर कोई डिपेंडेंट्स हो और आप अपनी कमाती उम्र में अगर आपकी मृत्यु हो जाए तो आप उन्हें फाइनेंशियल प्रोटेक्शन दे सकें। दूसरा कारण यह है कि अगर आप लंबी अवधि तक जीते हैं, ओके, आप लॉन्ग टर्म जीते हैं, तो आप अपने लिए कुछ अपने प्रोविजंस बनाने के लिए आप सेव करते हैं। I would suggest कि आप जो अपना insurance का रिक्वायरमेंट है या insurance की जो अंडरस्टैंडिंग है वो इन दो पैरामीटर्स पे रिस्ट्रिक्ट कर रखें। जो हिसाब से आपका ये सवाल है, मैं ये समझ रहा हूं कि आप एक investment अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं जिसमें अगर कुछ आपकी मदर को हो जाता है, जो क्योंकि उनकी एज एडवांस्ड है, तो आपके रिटर्न्स आपको ज्यादा मिलेंगे। मेरे हिसाब से आप ये नजरिए से insurance को मत देखिए, क्योंकि ये तरीका एक सही नहीं होगा, एक पॉजिटिव नहीं है, एक मॉरली राइट नहीं है कि आप अपने रिटर्न्स को उनकी डेथ से कैलकुलेट करें। तो आप अपने insurance की रिक्वायरमेंट्स रिस्ट्रिक्ट करिए आप पे और आपके डिपेंडेंट्स के लिए, ना कि आप किसी और की लाइफ पे बेट करें। So that will be better for you.
चलिए, your money में फिलहाल इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया हर्ष, आज हमारे दर्शकों के सवालों के जवाब देने के लिए।